दोस्तों आप यदि stock market में कुछ समय से हो और invest करते हो तो आपने corporate actions के बारे में ज़रूर सुना होगा और यदि आप बिलकुल नए हो और इसके बारे में नहीं सुना है तो आज आप इसके बारे में जान लोगे नमस्ते दोस्तों investing minds के एक और नए वीडियो के साथ हम हाजिर ह और आज हम समझेंगे एक company के corporate action को ये क्या होते हैं इसे क्यूं लिया जाता है और साथ ही जानेगे what of the major corporate actions dividends के बारे में दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे request करूँगा कि यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो इसे आप subscribe कर लो और साथ ही bell icon को भी press कर दो ताकि आपको finance और stock market की latest videos मिलती रहें तो बिना किसी delay के आईए वीडियो की शिरुवात करते हैं corporate actions ऐसे initiatives होते हैं जो एक listed company लेती है और ये stockholders को directly या indirectly effect करती है आपकी यदि corporate actions की समझ अच्छी है तो आप company की financial condition को बहुत अच्छी से जान पाऊगे जो आपको ये decision लेने में मदद करेगा कि आपको उस company में invest करना चाहिए या नहीं कुछ major corporate actions हैं dividends, bonus issue, right issue, stock split, buyback of shares जिनके बारे में हम अगले videos में जानेंगे पर आज हम जानेंगे सबसे important corporate action dividend को तो आईए इससे जानते हैं dividend का हिंदी में मतलब होता है love hunch यानि कि profit का एक हिस्सा तो जैसे के नाम ही suggest कर रहा है कि जब किसी company को profit होता है तो वो अपने shareholders को उस profit का एक हिस्सा देना चाहती है तो वो dividend के through देती है dividends को कैसे बांटा जाता है ये भी बहुत मज़ेदार है company per share basis पर dividend देती है example के तोर पर यही एक्स company per share 10 rupees dividend दे रही है तो आपके पास माल लीजिए 100 shares हैं उस company के तो आपको profit होगा 100 into 10 is equal to 1000 rupees का ये 1000 rupees आपको बिलकुल free में मिले हैं जिनके लिए आपको अपने shares को बेचने नहीं पड़े बस क्यूंकि आप उस company के shareholder हैं तो आप eligible हैं उस company के dividend लेने के लिए अब देखते हैं dividend को बाटने का procedure सबसे पहले आता है dividend declaration date ये वो दिन होता है जब company ये declare करती है कि उसे अपने shareholders को dividends देने हैं उसके बाद आता है X date ये last cut of day होता है जिसका मतलब होता है कि येदी अगर आपको उस company के dividends को लेना है तो X date वाले दिन आपके पास उस company के stock होने चाहिए और येदी X date वाले दिन आपके पास उस company के stock नहीं है तो आप eligible नहीं माने जाएंगे dividends लेने के लिए उसके बाद next आता है record date, record date वाले दिन company list बनाती है उन सभी shareholders की जिनको उन्हें dividends देने हैं और finally last में आता है dividend payout day यानि ये वो दिन होता है जिस दिन company actual में अपने shareholders को dividends देती है तो ये था procedure कि एक company कैसे dividends अपने shareholders को देती है अब यहाँ पर मैं आपको एक बात बताता चलू कि dividends देना company के लिए obligation नहीं है वो चाहे तो अपने profit में से आपको dividend ना दे करके उस profit को आगे reinvest भी कर सकती है बट major reason होता है dividend देने का कि ये company के financial discipline को दिखाती है और साथ ही ये investors को भी attract करती है तो ये था सब कुछ dividends के बारे में हमारे अगली वीडियो में हम जानेंगे दूसरी important corporate actions stocks plate, buyback, bonus issues, right issues के बारे में मैं उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी यदि हाँ तो इस वीडियो को like जरूर कीजिए और साथ ही हमारे चैनल को subscribe भी कीजिए so that आप हमारे आने वाली कोई भी वीडियो miss ना कर सको आपके मन में इस वीडियो से लेकर की कोई भी doubt है तो आप इसे comment box में ज़रूर लिखिए हम उसका जवाब देंगे आपने अभी तक यदि कोई ट्रेडिंग अडिमेट अकाउंट ओपन नहीं कराया है तो हमने एक best brokerage company का link description box में डाल दिया है जिनके brokerage charges बहुत ही कम है और equity delivery में investment बिलकुल फ्री है हमारे आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते ही हमारे अगले वीडियो में सब तक keep learning, keep growing and take care